नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, National Career Academy Udaipur के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। जैसा कि आप सभी को पता है, आज jet exam 2023 का शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो है वो प्रारंभ हो चुके हैं और ऑनलाइन फॉर्म जो है जेट 2023 के वो 20 फरवरी 2023 से और 27 मार्च रात्रि 12 बजे तक आप ये फॉर्म जो है भर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जेट एग्जाम के जो ऑनलाइन फॉर्म है उसी के बारे में, इसके अलावा इसकी क्या योग्यता है, कौन-कौन से विद्यार्थी ये फॉर्म भर सकते हैं, क्या आयु सीमा है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो आपको तैयार रखने हैं फॉर्म भरने के लिए, उन सभी पर हम आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। मेरा आप सभी से एक अनुरोध है कि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके और एंड तक जरूर देखें ताकि आप फॉर्म भरने में कोई गलती ना करें, क्योंकि इस बार कुछ ऐसे चेंजेस किए हैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जोधपुर ने जो आपको ध्यानपूर्वक देखने की जरूरत है। तो चलिए अपन इस वीडियो में देखते हैं कि आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते समय कौन-कौन सी ऐसी सावधानियां जो रखनी है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए और कैसे आपको जो है फॉर्म भरना है। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं जेट एग्जाम दो हज़ार बाईस, सॉरी, 2023 का जो फॉर्म है वो आपको कौन सी साइट पर जाकर के भरना है। तो पिछली बार भी आपका जो जेट का एग्जाम है वो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जोधपुर द्वारा आयोजित करवाया गया था और इस साल भी आपका जो एग्जाम है वो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जोधपुर ही आयोजित करवा रही है। तो आपकी जो जेट 2023 की जो आधिकारिक ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो जेट ए यू जे दो हज़ार तेईस डॉट कॉम, इस पर जाकर आप जो है ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। अब ऑनलाइन फॉर्म की फीस जो है वो इस बार क्या रखी गई है, तो जो कैंडिडेट जनरल, ओबीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं उन सभी के लिए चौदह सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है। इसके अलावा कुछ बैंक चार्जेस भी हैं, हो सकता है वो जैसे आप पेमेंट का जो मीडियम है आप इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू करते हैं या आप यूपीआई के थ्रू करते हैं या आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, जैसा भी आपके पास में साधन उपलब्ध है आप उसके थ्रू ये पेमेंट कर सकते हैं। कुछ बैंक चार्जेस हो सकता है इस पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और ऐसे कैंडिडेट जो एससी, एसटी और स्पेशल एबल्ड हैं उन सभी के, यानी कि जो दिव्यांगजन है उनके लिए जो फीस है वो ग्यारह सौ पचास रुपए रखी गई है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, यानी कि कौन-कौन से ऐसे विद्यार्थी हैं जो jet exam 2023 में बैठने के पात्र होंगे। तो वो सभी विद्यार्थी जिन्होंने बारहवीं क्लास जिन्होंने बारहवीं क्लास एग्रीकल्चर, मैथमेटिक्स या बायोलॉजी से पास की है या पास कर लेंगे इस साल वो एग्जाम में अपीयर कर रहे हैं बोर्ड के, वो सभी jet exam 2023 को बैठने के पात्र होंगे। ऐसे विद्यार्थी जिन्हों के पास में एडिशनल सब्जेक्ट है, यानी कि जो बायोलॉजी भी दे रहे हैं और मैथ्स भी उनके पास में एडिशनल सब्जेक्ट है, वो विद्यार्थी भी इस एग्जाम के पात्र होंगे।
इसके अलावा अब हम बात कर लेते हैं कुछ इस बार क्या ऐसा चेंज किया गया है जेट के एग्जाम 2023 में जो आपको ध्यान देने योग्य बातें हैं, उनकी अपन बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो पॉइंट आता है वो ये है कि बारहवीं क्लास में आपके कम से कम 50 प्रतिशत होना अनिवार्य है जेट एग्जाम 2023 में बैठने के लिए, यानी कि बारहवीं क्लास में आपके कम से कम 50 परसेंट होना जरूरी है। हाँ, इसमें कुछ छूट का प्रावधान भी है। जो candidate S C, S T, O B C, E W S और एम बी एस, एम बी सी, इसमें एमबीसी भी आप ऐड कर लीजिएगा, उसके कैंडिडेट हैं उनको पाँच परसेंट की छूट भी इसमें मिल जाएगी। यानी कि इस कैटेगरी से जो भी कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उनके लिए 45 परसेंट जो है मिनिमम परसेंटेज ट्वेल्थ के अंदर होने चाहिए, वो ही इस एग्जाम के पात्र होंगे। अगर किसी विद्यार्थी की जो जनरल कैटेगरी से है उसकी परसेंटेज जो है ट्वेल्थ क्लास के अंदर वो 50 प्रतिशत से कम है तो वो इस बार जेट एग्जाम 2023 का बैठने का पात्र जो है वो नहीं होगा। और ऐसे विद्यार्थी जो S T, S, S C, S T, O B C, E W S के अंदर आते हैं और उनकी जो परसेंटेज है वो 45 परसेंटेज से कम है तो वो भी इस एग्जाम में बैठने के पात्र नहीं माने जाएंगे। और इस बार जो विद्यार्थी बारहवीं क्लास का एग्जाम दे रहे हैं एग्रीकल्चर, बायोलॉजी या मैथमेटिक्स किसी भी स्ट्रीम से, और उनकी किसी कारणवश, किसी कारणवश तो अपन क्या कहें, अगर एग्जाम में उनकी सप्लीमेंट्री आ जाती है यानी कि पूरक आ जाती है, तो वो विद्यार्थी जो है जेट के थ्रू किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने के पात्र नहीं माने जाएंगे। तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। इसीलिए आपको अच्छे से, अभी भी टाइम है, आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है ताकि ऐसी कोई स्थिति आपके सामने पैदा ना हो कि आप जेट एग्जाम 2023 में नहीं बैठ पाए। और अभ्यर्थी की जो एज है, एज लिमिट की बात करें, आयु की बात करें, तो 25 वर्ष से अधिक का जो विद्यार्थी है इसमें नहीं होना चाहिए। जो एक जनवरी दो हजार, सॉरी, एक दिसंबर 2023 तक जो आपकी एज है वो 25 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसका आपको जो है विशेष ध्यान रखना है। आपकी जो एज की कैलकुलेशन है वो आपकी टेंथ की मार्कशीट में जो एज है उसके बेसिस पे इसमें आप जब ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो वो ऑटोमेटिक जो है कैलकुलेट सिस्टम कर लेगा। इसके अलावा बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी थे जिनका फॉर्म, फोन पे बातें हो रही थी कि सर हमारे rajasthan से हम है नहीं, तो क्या हम जेट का एग्जाम दे सकते हैं क्या, क्योंकि पिछली बार आ, कुछ एक दो केसेस ऐसे हो गए थे कि जो विद्यार्थी ने एग्जाम दिया था लेकिन उनको यूनिवर्सिटी में दाखिला जो है वो नहीं मिला। तो इस बार rajasthan के जो मूल निवासी हैं वो विद्यार्थी जो इसके एग्जाम के पात्र हैं ही, लेकिन इसके अलावा अन्य किसी राज्य के विद्यार्थी, लेकिन उसमें भी आपको कंडीशन दी हुई है। मान लीजिए आप यूपी से हैं, एमपी से हैं या गुजरात से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, आप बिहार से हैं, तो आप एग्री rajasthan में जेट का एग्जाम तो दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक कंडीशन है कि आपने दसवीं से और बारहवीं तक, दसवीं से और बारहवीं तक यानी कि पिछले तीन साल आपने किसी भी rajasthan के स्कूल से जो है विद्यालय से आपने ये तीनों क्लास पढ़ी होनी चाहिए, यानी कि पिछले तीन साल से आप rajasthan के अंदर अध्ययनरत हो तो ही आप इस एग्जाम में बैठ पाएंगे। तो आप ऐसे विद्यार्थी जो दूसरे स्टेट के हैं वो भी ये फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन उनके लिए कंडीशन ये है कि वो दस से दसवीं क्लास से और बारहवीं क्लास तक rajasthan के अंदर उन्होंने पढ़ाई की हो। अब ऑनलाइन फॉर्म भरते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपका फोटो, हस्ताक्षर और दाहिने हाथ के अंगूठे का जो निशान है वो बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई देता हुआ और स्कैन किया हुआ होना चाहिए। फोटो के अंदर कोई भी टोपी या चश्मा, यानी कि आप किसी एंटरटेनमेंट वाले या किसी टीवी शो के ऑडिशन के लिए आप वहां पे नहीं जा रहे हैं, इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपका फोटो जो है वो पासपोर्ट साइज का खिंचा हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप अपनी सेल्फी जो है अपलोड कर रहे हैं, है ना। बहुत सारे विद्यार्थी जब फॉर्म भरते हैं तो उस टाइम पे ले आते हैं, सर मेरे पास फोन के अंदर है तो आप ये अपलोड कर दीजिए, तो ऐसा नहीं चलेगा। इस बार आपको क्लियर जो है इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जेट के एग्जाम के बुकलेट के अंदर, गाइडलाइंस के अंदर, कि आपको जो है आपका फोटो बिल्कुल सही होना चाहिए। हाँ, किसी प्रकार का कोई चश्मा जो है नहीं पहना हुआ होना चाहिए, है ना, और कोई भी टोपी नहीं होना चाहिए, अपन को हनी सिंह नहीं बनना है ना जेट के एग्जाम के अंदर, तो ये आपको विशेष ध्यान रखना है। हाँ, नॉर्मल अगर आपके आप चश्मा लगाते हैं, आपकी आंखें कमजोर हैं, नॉर्मल चश्मा अगर आपके लगा हुआ है तो वो चलेगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, वो इसमें वैलिड है। इसके अलावा फोटो के बैकग्राउंड सफेद होना चाहिए, कोई रंग बिरंगा जो है आपका फोटो का बैकग्राउंड नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका किसी भी फोटो को देख के और आपके आइडेंटिफिकेशन में कोई दिक्कत आए, तो ऐसा फोटो आपका नहीं होना चाहिए। इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र की आप आवश्यकता आपको रहेगी, और अगर कोई दिव्यांग है तो उसके पास में चालीस परसेंट से अधिक का जो अपना डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जिसको अपन कहते हैं वो होना जरूरी है, तो ही इन चीजों का आपको फायदा मिलेगा। अब कुछ विद्यार्थी ये भी पूछते हैं कि सर जो मान लीजिए कास्ट सर्टिफिकेट है वो कितना पुराना होना चाहिए, क्या छह महीने पुराना होना चाहिए, क्या दो साल पुराना है तो चल जाएगा, या एक साल पुराना है तो चल जाएगा क्या? तो इसमें इस बार इंस्ट्रक्शन में जो दिया हुआ है वो आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो कम से कम एक साल, मतलब एक साल से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। अगर एक साल से ज्यादा पुराना है तो आपको वापस बनवाने की जरूरत है। अभी भी आपके पास में पर्याप्त समय है तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और 27 मार्च से पहले आप जो है ये ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। दसवीं और बारहवीं की अंक तालिका आपको चाहिएगी। ऐसे विद्यार्थी जो बारहवीं पास कर चुके हैं उनके लिए दसवीं और बारहवीं दोनों की मार्कशीट चाहिएगी। और ऐसे विद्यार्थी जो इस बार बारहवीं क्लास में अध्ययनरत हैं उनके लिए केवल दसवीं की मार्कशीट है, वो एपीए रंग में ऑटोमेटिक चले जाएंगे। उसमें आपके ऑनलाइन फॉर्म में एपीए रंग का ऑप्शन आएगा, आप उसको जाके चूज कर सकते हैं। कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके माता पिता डिफेंस में अगर हैं तो उनके लिए डिफेंस का जो डिपेंडेंट कार्ड बनता है, डिफेंस सर्टिफिकेट बनता है, वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको आठ कैटेगरी इस बार दी है, वो आठ कैटेगरी अलग अलग हैं। मान लीजिए किसी के पिताजी हैं जो फौज में शहीद हो गए हैं, या फिर और भी बहुत सारी कैटेगरी उसमें दी हुई है, उसका एक अलग से वीडियो आपको जो है एक दो दिन में हम अपलोड कर, कर देंगे इसी सीरीज में। इसके अलावा ये जो चीजें हैं वो आपको ध्यान देने वाली बातें हैं। इसके अलावा आपको और भी कोई ऐसी समस्या हो जो जेट के ऑनलाइन फॉर्म भरते समय आपको आती है तो आप इस वीडियो के नीचे जो पट्टी चल रही है उस पट्टी पर हमारे संस्थान के कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए हुए हैं, आप कभी भी फोन करके जो है हमसे पूछ सकते हैं। हाँ, किसी भी विद्यार्थी को अगर ऑनलाइन फॉर्म भरवाना है तो जो भी चीजें मैंने आपको बताई हैं, वैसे ज्यादा अच्छा यही है कि आप अपने नजदीकी ई-मित्र से जो है फॉर्म भरवा दें। और जो विशेष ध्यान देने वाली बातें हैं वो मैंने आपको इसमें बता दी। इसके अलावा आपको एक तो मोबाइल नंबर पर बहुत ज्यादा ध्यान देना है कि मोबाइल नंबर आपको वही फॉर्म में डालना है जो आप एग्जाम दे लोगे और कॉलेज में जब तक आपको एडमिशन नहीं मिल जाता तब तक आपका वो मोबाइल नंबर जो है वो चालू होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने मोबाइल नंबर फॉर्म भरते समय कोई दूसरा मोबाइल नंबर दिया है और जब आपका admit card निकलेगा या आपका काउंसलिंग का फॉर्म भरना है उस टाइम आपका वो मोबाइल नंबर बंद हो जाए या या आप उस मोबाइल नंबर आपका मोबाइल जो कहीं खो जाए या फिर और कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए, तो आपको ये निश्चित करना है कि ये मोबाइल नंबर मेरा हमेशा चालू रहेगा, वही मोबाइल नंबर आप दें, क्योंकि ओटीपी की जरूरत जो है आपको काउंसलिंग के टाइम पे पड़ी है। तो ये सारी जानकारी थी आपके जेट के एग्जाम से रिलेटेड। अब हमारे यहाँ पे जो नए बैच हैं जेट के, वो भी एक मार्च से चालू हैं। ऐसे विद्यार्थी जो अभी भी तैयारी करना चाहते हैं तो एक मार्च से हमारे जेट के नए बैच जो हैं उनको ज्वाइन कर सकते हैं। आप सभी को पता है जेट 2022, जेट 2021, जेट 2020 में शानदार परिणाम देने के बाद में अब jet 2023 की बारी है। तो ऐसे विद्यार्थी जिनको अभी भी वो तैयारी करने के लिए सोच रहे हैं या अभी तक ऑनलाइन या एग्जाम डेट का इंतजार कर रहे थे और ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे विद्यार्थी 1 मार्च से हमारा जो नया बैच चलने वाला है उसको ज्वाइन कर सकते हैं और आप राजस्थान की सर्वश्रेष्ठ फैकल्टी से पढ़ने का जो मौका है वो पा सकते हैं National Career Academy Udaipur पर। इसी के साथ अगर आपको और भी कोई समस्या आती है तो हमारे जो मोबाइल नंबर इस आपको वीडियो के नीचे और इसका जो पीडीएफ है पूरे डॉक्यूमेंट्स का क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए और जेट के पूरा ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो प्रोसेस है उसका वीडियो, उसका पीडीएफ जो है वो आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे जो नंबर चल रहे हैं उन पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ आप सभी को नमस्कार, शुभ रात्रि।